Siwan में गोली मारकर जवान की हत्या, बड़ा कुख्यात अपराधी Raees Khan से कांप रही है Police. नमस्कार, मैं हूं शिवांगी और आप देख रहे हैं A1NEWS Bihar. Siwan में तेज तरार सिपाही पर Police के सामने गोलियों की बौछार करके हत्या कर दी गई। पूरे बिहार में हड़कंप मच गई। सिपाही के परिवार वालों में चीख पुकार मच गई। उनकी बेटियों की शादी तक भी नहीं हुई थी। शादी तय होने वाली ही थी कि सिपाही की खुलेआम हत्या हो गई, जिसमें कई अपराधियों का नाम भी सामने आया है, जिससे ये बड़ा कुख्यात अपराधी Raees Khan का भी नाम है। Police वाले के हत्या से इस अपराधी का सबसे बड़ा हाथ है, फिर भी Police गिरफ्त से बाहर है। जी हाँ, हम वही Raees Khan की बात कर रहे हैं जो खुलेआम कई लोगों का हत्या कर चुका है, जिसको Siwan में ही नहीं बल्कि पूरे बिहार से लेकर उत्तर प्रदेश तक लोग जानते हैं। इस हत्याकांड में थाना प्रभारी महोदय से लेकर तमाम अपराधियों का हाथ है। जवान की हत्या हो गई, लेकिन जिला प्रशासन अपराधियों को पकड़ने की बजाय उनको और संरक्षण दे रही है। एक Police वाले की हत्या हो गई और प्रशासन अभी तक अपराधियों को पकड़ नहीं पाई, आखिर क्यों? तो इससे साफ तौर पर जाहिर होता है कि Siwan के बिकाऊ यह जिला प्रशासन को Raees Khan ने खरीद लिया, तभी तो वो खुलेआम घूम रहा है और Police पकड़ नहीं रही है। ये ऐसा वैसा अपराधी नहीं है, ये एमएलसी का चुनाव भी लड़ चुका है, राजनीति में इसका दूर दूर तक पहुंच है। दरअसल सिसवन थाना में पदस्थापित सिपाही वाल्मीकि यादव की हत्या के तीन महीने बीत जाने के बाद भी जिला Police आरोपी Raees Khan को गिरफ्तार नहीं कर सकी है। लोगों को ये उम्मीद थी कि Police जवान की हत्या हुई और इसमें तो अच्छे से कार्रवाई होगी, लेकिन ऐसा कुछ नहीं होगा। लोग सोचते रहते थे कि आरोपी सलाखों के पीछे होगा, लेकिन आम जनता की उम्मीदों पर खरा उतरने के बजाय जिला Police ने अपने निकम्मापन दिखाना शुरू कर दिया है। Police अपने ही कर्मियों को इंसाफ नहीं दिला पा रही है तो आम जनता का भला क्या होगा। इस मामले में Police की सुस्त जांच इसी से स्पष्ट होती है कि कांड में आरोपित और फिलहाल जेल में बंद कुख्यात मोहम्मद आफ्ताब, अभय यादव एवं वीरेंद्र राम को आत्मसमर्पण कर दिया, लेकिन कुख्यात Raees Khan अभी भी Police की गिरफ्त से कोसों दूर है। हत्याकांड के नामजद चार अपराधी और फरार Raees Khan के घर की कुर्की के लिए उसके घर पर इश्तेहार चिपका दिया गया है, लेकिन अब तक रईस के बारे में Police को कोई सुराग नहीं मिला और ना ही उसके Raees Khan की गिरफ्तारी के लिए कोई प्रयास किया। ऐसे में कुर्की की भी कार्रवाई सिर्फ दिखाने के लिए किया गया है। सूत्रों के हवाले से मिली जानकारी के अनुसार आपको बता दें कि Raees Khan Siwan में ही छुपा है। ये बात Police प्रशासन से लेकर बच्चा बच्चा को पता है, लेकिन Police उन्हें गिरफ्तार करने से बच रही है। आखिर क्यों Raees Khan के आगे बड़े बड़े अधिकारी हाथ जोड़कर बैठे हैं? क्या उसके बंदूक के आगे Police की बंदूक फेल हो जा रही है? अगर नहीं तो Police क्यों उससे कांप रही है? जानकारी के लिए आपको बता दें कि इसी साल सात सितंबर को गश्त में निकल Police पर बदमाशों ने फायरिंग कर दी थी। इस क्रम में गोली लगने से सिपाही वाल्मीकि यादव शहीद हो गए। इस घटना के बाद जिले के Police महकमे में हड़कंप मच गया था। हत्या के बाद Saran DIG P Kannan, SP Shailesh Kumar Sinha मामले की जांच के लिए घटनास्थल ग्यासपुर पहुंचे थे, लेकिन सिपाही के परिवार को अभी तक न्याय नहीं मिल सकी है। होश उड़ा देने वाली बात तो यह है कि निकम्मी प्रशासन को अब तक यह भी पता नहीं चल सका है कि जवान का हत्या ए के फोर्टी सेवन से हुआ है या पिस्टल के गोलियों से। रईस खां के Police महकमे से लेकर नेताओं तक की अच्छी पकड़ है, इसीलिए इससे सब कांप रहे हैं। अगर Police में थोड़ी सी भी इंसानियत है तो जल्दी से जल्दी कार्रवाई कर अपराधियों को फांसी का सजा दे ताकि जवान के परिवार वाले चैन की सांस ले। बहरहाल इस खबर पर आपकी क्या राय है comment बॉक्स में जरूर बताएं।